अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं आप लोगों के टेंथ क्लास के दरख़शा का बुक का जो चैप्टर नंबर टेन है, इस चैप्टर के ऑल क्वेश्चन आंसर को। चैप्टर का नाम है urdu drama negari और Aagahashr, ठीक है। और इस चैप्टर के राइटर यानी कि मुसन्निफ़ है Lutfur Rahman. और Lutfur Rahman जो है इस चैप्टर में यही बताए हैं कि कैसे urdu drama negari की जाती है, मतलब कैसे उर्दू में ड्रामा को लिखा जाता है। और Aagahashr के बारे में भी बताए हैं, Aagahashr एक ड्रामा निगार है, ड्रामा लिखने वाले हैं, तो उनके बारे में भी बताए हैं। और ज़्यादा चर्चा हुआ है ड्रामा निगारी पर, उर्दू में कैसे ड्रामा को लिखा जाता है, कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है ड्रामा को लिखने में, ये सारी चीज़ें Lutfur Rahman इस चैप्टर में बताए हैं। और वैसे भी इस चैप्टर को मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है Urdu drakhsha 10 के नाम से, वो प्लेलिस्ट से आप लोग जाएंगे चैप्टर 10 देखेंगे ना, तो वो मेरे द्वारा ही पढ़ाया गया है, ठीक है। तो इसको आप पढ़ सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ क्वेश्चन आंसर होगा, जितना भी क्वेश्चन इस चैप्टर से रिलेटेड आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी क्वेश्चन आंसर को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो चलिए ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए हाँ, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि Lutfur Rahman की पैदाइश कब और कहाँ हुई, यानी कि Lutfur Rahman किस डेट को और किस जगह पर पैदा हुए, ठीक है। तो जवाब देखिए, Lutfur Rahman की पैदाइश 1941 ईस्वी में ज़िला छपरा के बुनियारपुर बस्ती में हुई थी, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। दूसरा सवाल है, Lutfur Rahman किस पार्टी के वज़ीर और एमएलए रहे, ठीक है। तो राष्ट्रीय जनता दल सरकार में Lutfur Rahman एमएलए और वज़ीर रहे, ठीक है। राष्ट्रीय जनता पार्टी के वज़ीर और एमएलए रहे थे Lutfur Rahman साहब, ठीक है। आगे बढ़िए, तीसरा सवाल है कि Lutfur Rahman की किसी दो किताब का नाम लिखिए। Lutfur Rahman का कोई दो बुक्स का नाम बता देना है। यहाँ पर देखिए जवाब में भी लिख दिया है, पहला है शहर वफा और दूसरा है सनम आशना, ठीक है। चार नंबर सवाल है, Aagahashr के किसी एक ड्रामे का नाम लिखिए, ठीक है। Aagahashr का कोई एक ड्रामा का नाम बता देना है, ये देखिए यहाँ पर दे दिया है रुस्तम व सोहराब, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है, ड्रामा की तकमील का लाजमी अंसुर क्या है, ठीक है। तो ड्रामा की तकमील के लिए स्टेज लाजमी अंसुर है, ठीक है। स्टेज होना चाहिए ड्रामा को दिखाने के लिए, ठीक है। अब यहाँ से स्टार्ट होता है आप लोगों का मुख्तसर सवालात, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें आप लोगों को चार पांच सेंटेंस में लिखना होता है, ठीक है। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि Lutfur Rahman की ज़िंदगी के बारे में पांच जुमले लिखिए। Lutfur Rahman की ज़िंदगी के बारे में पांच सेंटेंस लिखना है, ठीक है। तो चलिए जवाब देखिए, Lutfur Rahman का असली और कलमी दोनों नाम Lutfur Rahman ही है। Lutfur Rahman का असल और कलम दो, कलमी दोनों नाम क्या है, Lutfur Rahman ही है। वह 1941 ईस्वी में जिला छपरा के बुनियारपुर गांव में पैदा हुए। उनके वालिद मौलवी अब्दुल गफीर गफूर थे और उनकी वालिदा का नाम बीबी आमिना खातून था, ठीक है। बुनियारपुर दरअसल उनका नानिहाल था, वरना उनका आबाई वतन दरभंगा ज़िला का रेवेंडा गांव था, ठीक है। वो जो छपरा ज़िला के बुनियारपुर में Lutfur Rahman पैदा हुए थे, वो बुनियारपुर क्या था, उनका नानिहाल था, जबकि उनका जो रियल घर है वो कहाँ है, दरभंगा ज़िला का रेवेंडा गांव में, ठीक है। इब्तदाई तालीम बुनियादपुर में ही हासिल करने के बाद वह चंद साल रेवेंडा में ही रहे। ठीक है, वह बचपन से ही नहायत ज़हीन थे, इसलिए तालीम में दिलचस्पी लिया और एम ए पी एच डी तक तालीम हासिल किए। सही बात है, जिसको तालीम और तरबियत में दिलचस्पी रहेगा वो पढ़ेगा ही, तो वो एम ए और पी एच डी भी किए। उसके बाद भागलपुर माजी, ये छोड़िए, ये ना गलत लिखा है, भागलपुर यूनिवर्सिटी से मुलाजमत का आगाज़ किया। उन्होंने भागलपुर यूनिवर्सिटी से अपनी जॉब की शुरुआत की। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। अब देखिए यहाँ से दूसरा सवाल स्टार्ट होता है। दूसरा सवाल है कि मज़मून निगारी की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। अब यहाँ पर बताना है कि एसे राइटिंग किसे कहते हैं, मज़मून निगारी का आप लोगों का मुख्तसर तारीफ़ करना है। तो यहाँ से जवाब स्टार्ट है। अदबी इस्तिलाह में किसी ख़ास मौजू पर संजीदा अंदाज़ में लिखी गई तहरीर को मज़मून कहते हैं। अंग्रेज़ी अदब में मज़मून के लिए एसे का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। ठीक है, मज़मून यानी कि एसे और मज़मून निगारी यानी कि एसे राइटिंग आप लोग जानते ही होंगे। और वैसे भी जब मैं इस चैप्टर को पढ़ा रही थी वहाँ पर मज़मून निगारी के बारे में बार बार बताई हूँ। ठीक है, आप लोग वहाँ से भी देख सकते हैं। एक मिनट, हाँ तो चलिए, मौजू या अंदाज़ तहरीर की वजह से मज़मून की क़िस्मों को पहचाना जा सकता है। मसलन जिस मज़मून में किसी अदबी निगारिश की ताबीर व तशरीह की जाए उसे तनक़ीदी मज़मून कहते हैं। जिस मज़मून में किसी अदबी निगारिश की ताबीर की व तशरीह की जाए उसे तनक़ीदी मज़मून कहते हैं। ठीक है, इसी तरह इल्मी नुक्ता नज़र वाले मज़मून को इल्मी मज़मून कहते हैं। ठीक है, और इसी तरह इंशाइया भी मज़मून ही की एक किस्म है। इंशाइया जो है वो भी एक मज़मून की ही किस्म है, लेकिन आप इंशाइया को मज़मून नहीं कह सकते। ठीक है, और वैसे भी ये जो इंशाइया नाम का टॉपिक है ये आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास में पढ़ना है, अभी आप लोगों को टेंथ क्लास में है ना, तो इसमें ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए सवाल नंबर तीन देखिए, तनक़ीद के बारे में पाँच जुमले लिखिए। तनक़ीद किसे कहते हैं उसके बारे में पाँच सेंटेंस में आप लोगों को लिखना है। तो देखिए यहाँ से इसका जवाब स्टार्ट है। चलिए, तनकीद लफ्ज़ का मादा नक़द है, जिसका लुग़वी मानी खरे खोट खरे और खोटे की परख करना है। अदब की ज़ुबान में तनकीद उस अमल को कहते हैं जिसमें किसी अदबी तहरीर की खूबी और ख़ामियों का जायज़ा लिया जाता है। तनकीद की वजह से तख्लीक में शफ़ाफ़ियत पैदा हुई है। यह अलग बात है कि तनकीद के दौरान किसी अदबी नगारिश की ख़ामियों को उजागर करने का रुझान कायम रहा है, लेकिन सॉरी यहाँ पर आम रहा है आम रहा है, लेकिन किसी अदबी तहरीर की खूबियों को ज़ाहिर करना भी तनकीद है। ठीक है, देखिए तनकीद का मतलब होता है सही और गलत की जांच परख करना। ठीक है, और ज़्यादातर देखा जाता है कि, कि किसी कोई चीज़ लिखा गया है उसमें क्या खूबी है उसको उजागर करना, ये भी तनकीद का ही मतलब एक हिस्सा बन जाता है। ठीक है, और वैसे भी मैं आप लोग को तनकीद बार बार बताई हूँ कि अगर कोई मुसन्निफ़ है, कोई राइटर है, वो कुछ लिखा है, मज़मून लिख रहा है या फिर वो गज़ल लिख रहा है या फिर नज़्म लिख रहा है, ख़ाका लिख रहा है, कुछ भी लिख रहा है, वो उसमें जो भी गलती और सही है, सही और गलत की पहचान करना ही तनकीद कहलाता है। ठीक है।
तो ये हो गया आप लोगों का। सवाल नंबर चार देखिए, ड्रामा की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। अब यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि ड्रामा किसे कहते हैं। तो यहाँ से जवाब स्टार्ट है। ड्रामा किस्सा कहानी की एक ऐसी सिनफ़ है जिसका ताल्लुक उर्दू के नसरी अदब से है। नाविल की तरह ड्रामा भी तवील कहानी की एक किस्म है, एक किस्म है जिसका जिस तरह नावलों में किसी मखसूस मुआशरे के माहौल के पस मंज़र में कहानी की शक्ल में मुख्तलिफ़ ज़ाविये ज़ावियों से रो, रोशनी पड़ती है, उसी तरह ड्रामा में भी तवील कहानी पेश किया जाता है और किरदारों के ज़रिए एक मखसूस माहौल की अक्कासी की जाती है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि ड्रामा स्टेज पर किरदारों के ज़रिए और अमली मुज़ाहिर कराया जाता है। ठीक है, तो ड्रामा जो होता है वो वो बिल्कुल अब लिख दिया जाता है कहानी की तरह और उस कहानी को बस ड्रामा के तौर पर, नाटक के तौर पर स्टेज पर दिखा दिया जाता है, जिसमें बहुत सारे किरदार होते हैं, कैरेक्टर होते हैं जो रोल प्ले करते हैं, उसी को मतलब ड्रामा कहते हैं। बस बात ख़त्म। ड्रामा में किरदार होते हैं, ठीक है, भले ही उसको लिखा जाता है और लिखने के बाद उस ड्रामा की अक्कासी की जाती है, यानी कि स्टेज पर दिखाया जाता है, उसके लिए किरदार होते हैं, ठीक है, कैरेक्टर होते हैं जो अपना अपना रोल प्ले करते हैं। ठीक है, सवाल नंबर पाँच देखिए, AagahasrLutfur की ड्रामा निगारी पर पाँच जुमले लिखिए। AagahasrLutfur जो कश्मीरी हैं, ठीक है, उनकी ड्रामा निगारी पर पाँच सेंटेंस लिखना है। तो यहाँ से जवाब स्टार्ट है। उर्दू ड्रामा की इर्तिक़ाए तारीख़ में AagahasrLutfur की खिदमात नहायत अहम है। AagahasrLutfur की फ़नी अज़मत को ज़ाहिर करने के लिए बाज़ तज़किरा नज़ारे निगारों ने उन्हें शेक्सपियर की शेक्सपियर के अहम पल्ला करार दिया है। यही वजह है कि urdu drama negari में AagahasrLutfur पहले फ़नकार हैं पहले फ़नकार हैं जिन्होंने अमली ज़िंदगी के मसाइल को अपने फ़न का मौज़ू बनाया है। चुनांचे उन्होंने अपने ड्रामों में ज़्यादातर समाजी मसाइल को पेश किया को शामिल किया है। उसी व, इसी वजह से urdu drama negari में AagahasrLutfur को सबक़त हासिल है। ठीक है, इसलिए AagahasrLutfur को जदीद ड्रामा निगारी का बानी समझना चाहिए। ठीक है, urdu drama negari में AagahasrLutfur को क्या माना गया है? तो शेक्सपियर माना गया है। ठीक है, चलिए अब सवाल स्टार्ट होता है आप लोगों का तवील सवालात से, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न से, जिसमें लंबा लंबा आंसर लिखना होता है। सबसे पहला सवाल है कि Lutfur Rahman की तनकीद निगारी पर एक मजमून लिखिए। Lutfur Rahman कैसे तनकीद लिखा करते हैं, उस पर एक लोग आप लोगों को क्या लिखना है, मजमून लिखना है, ऐसे लिखना है। ठीक है, तो जवाब यहाँ से स्टार्ट होता है। बिहार के अहम तरीन तनकीद निगारों में Lutfur Rahman की शख्सियत नहायत अहम है। उन्होंने अपने मुतअद्दिद तनकीदी तसानीफ़ के ज़रिए उर्दू तनकीद के सरमाए में वसाअत बख्शा है। मजमून नवीसी से उनको ज़माना उनको ज़माना तालिब इल्मी से ही दिलचस्पी थी। तनकीद निगारी, अफसाना निगारी और शेर व शायरी उनकी ख़ास मैदान रहे हैं। उनकी तनकीदी तसानीफ़ में ताबीर व तनकीद, नक़द निगाह, शहर वफ़ा, जदीदियत की जमालियत, नसर की शेरियात और रासिख़ अज़ीम आबादी वगैरह ख़ास तौर से काबिल ज़िक्र है। उनकी तसानीफ़ में Lutfur Rahman के तनकीदी नज़रियात वाज़ेह होकर सामने आते हैं। ठीक है, आगे मैं पढ़ती हूँ, देखिए यहाँ पर अब Lutfur Rahman की किसके बारे में बताया जा रहा है, उनकी तनकीद निगारी के बारे में बताया जा रहा है, ठीक है। और शामिल निसाब मजमून urdu drama negari और AagahAshar Lutfur Rahman का एक तनकीदी मजमून है। ये जो आप लोगों के बुक में urdu drama negari और AagahAshar नाम का जो चैप्टर है ये भी एक तनकीदी मजमून है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें उर्दू ड्रामा के बारे में, urdu drama negari के बारे में सही और गलत दिखाया है, मतलब सही और गलत बातें बताई गई है। उर्दू drama negari में कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है ये बताई गई है। तो तनकीद तो उसी उसी को ना कहते हैं जिसमें सही और गलत की पहचान की जाती है, सही बात बताई जाती है, खूबी को बताई जाती है। तो यहाँ पर urdu drama negari चैप्टर में ड्रामा की खूबी को बताया गया है, कैसे ड्रामा लिखा जाता है ये बताया गया है। तो ये भी एक तनकीदी मजमून है, ऐसे है, ठीक है। आगे देखिए, जिसमें जिसमें मजमून निगार ने आगा हश्र से, आगा हशर से, यहाँ पर आगा हशर गलती से मिसप्रिंट हो गया है, आगा हशर से मुताल्लिक़ वाज़ेह तनकीदी नज़रिया पेश किया है। चुनांचा इस ज़मन में Lutfur Rahman लिखते हैं कि आगा हशर को एक तरफ उर्दू का शेक्सपियर कहा गया तो दूसरी तरफ बाज़ लोग यह भी कहते हैं, आगे मैं पढ़ाती हूँ पढ़ती हूँ, यह भी लोग कहते हैं कहते हैं यह भी लोग कहते हैं आगा हशर एक आमियाना और सतही मजाक के ड्रामा निगार हैं, ठीक है। आ, कुछ लोग बोलते हैं कि जो है ना आगा हशर वो एक क्या है, उर्दू के शेक्सपियर है, urdu drama negari की क्या है, शेक्सपियर है। लेकिन बाज़ लोग जितने भी हैं वो क्या कहते हैं कि जो आगा हशर है वो सतही मजाक के ड्रामा है, यानी कि ऐसा मतलब ड्रामा लिखते हैं और ड्रामा क्रिएट करते हैं जिसमें हंसी मजाक हो, ठीक है। दोनों तरह की राय आपस में मुतज़ाद है। आगा हशर के ताल्लुक़ से Lutfur Rahman ने इन मुतज़ाद रवैयों को आगा हशर के साथ नाइंसाफ़ी से ताबीर किया है और इस हकीकत को वाज़ेह किया है कि ड्रामा निगारों के दरमियान आगा हशर कश्मीरी ने अपने ड्रामों को मकबूल आम बनाने की कोशिशों में बड़ी अजलत दिखाई है दिखाई जिससे नतीजे में उन उनके फ़न का मेयार पस्त होकर रह गया, ठीक है। जो आ, क्या बोला जाता है आगा हशर है वो अपने ड्रामों में बहुत ही मतलब आम बनाने की कोशिश बहुत तेज़ी से की है, ठीक है। बहुत तेज़ी से अपने ड्रामा को बिल्कुल आम और साधारण बनाने की कोशिश की है आगा हशर ने, और जिसके वजह से उनका जो आर्ट है वो मतलब स्लो हो जाता है, ठीक है, स्लो होकर रह जाता है। अमली सतह पर अमली सतह पर होता भी यही है कि ड्रामा हो या अफसाना, उसमें मुताल्लिक़ा मुताल्लिक़ा ज़माने की ही आईनादारी होती है। उसके अलावा भी उन तख्लीक़ात में बहुत नकात ऐसे भी छिपे हुए हैं जो ज़मानी व मकानी हुदूद से आगे होते हैं, ठीक है। अलगर्ज़ एक तनकीद निगार की हैसियत से Lutfur Rahman की शख्सियत बहुत ही मुतवाज़िन और बावक़ार है। तनकीद निगार में न तो कलीमुद्दीन अहमद की तरह इंतहा पसंदी के कायल है और न ही तनकीद में कसीदा ख़वानी के कायल हैं, जिसको मौजूदा दौर में सालाह तनकीदी का नाम दिया जाता है, ठीक है।
तो ये हो गया आंसर। अब देखिए दूसरा सवाल है, AagahAshar Kashmiri की ड्रामा निगारी पर रोशनी डालना है। यहाँ पर आप लोगों को AagahAshar Kashmiri जो है, जो कि एक ड्रामा निगार है, वो कैसे ड्रामा लिखते हैं, उनकी ड्रामा निगारी पर आप लोगों को रोशनी डालना है। अब ये लंबा आंसर होगा क्योंकि तवील सवाल आते हैं। चलिए जवाब देखिए, उर्दू ड्रामा निगारों की तवील फ़हरिस्त में AagahAshar Kashmiri की शख्सियत नहायत अहम है। उन्होंने 1901 में अपनी ड्रामा निगारी का आगाज़ किया। AagahAshar Kashmiri अपनी ड्रामा निगारी की शुरुआत 1901 में की, ठीक है। उस वक्त उर्दू drama negari अपनी रिवायती राहों पर सुस्त रवि के साथ चल रही थी। जब उन्होंने उर्दू ड्रामा लिखना स्टार्ट किया 1901 में, उस वक्त जो उर्दू ड्रामा लिखने का जो कल्चर चल रहा था वो बहुत सुस्त और धीरे धीरे चल रहा था, ठीक है। उतना लोग आ, क्या बोला जाता है, ड्रामा नहीं लिखा करते थे, ठीक है। AagahAshar ने भी शुरू AagahAshar ने भी शुरू में अपने पेशरो अपने पेशरो फ़नकार मसलन अहसन लखनवी, बेताब दहलवी और तालिब बनारसी वगैरह के फ़न की तक़लीद किया और यह उनके मुश्क का भी ज़माना था जिसमें मज़कूरा फ़नकारों से मुतासर थे, ठीक है। लेकिन आगे चलकर उन्होंने ड्रामा निगारी में अपनी राह अलग बनाई और अपने मुनफ़रिद तख्लीक़ी शऊर का सबूत पेश किया और वह उर्दू ड्रामे की रिवायती डगर से मुनहरिफ़ हो गए, ठीक है। उन्होंने जब 1901 ईस्वी में AagahAshar जो है ड्रामा निगारी स्टार्ट की तो उस वक्त ड्रामा निगारी बहुत धीरे धीरे चल रही थी, सुस्त चल रही थी और उन्होंने ड्रामा निगारी में अपना एक अलग ही नज़रिया पेश किया, ठीक है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा फेमस हो गए। AagahAshar ने अपने ड्रामों में पहली बार उसरी ज़िंदगी की हक़ाइक़ को अपनी आ, को भी अपने फ़न का मौजू बनाया और अपने ज़्यादातर ड्रामों में उन्होंने समाजी और मुआशरती मसाइल को पेश करने की कोशिश की। यही वजह है कि urdu drama negari में AagahAshar Kashmiri को वही अव्वलीत हास अव्वलीत हासिल है जो मोहम्मद हुसैन आज़ाद, हाली और शिबली को जदीद उर्दू अदब में अव्वलीत हासिल है। और यह कहा जा सकता है कि जदीद urdu drama negari की के दौर का आगाज़ AagahAshar Kashmiri से ही होता है, ठीक है। ये भी कहा जा सकता है कि जदीद urdu drama negari urdu drama negari का जो शुरुआत है वो AagahAshar Kashmiri से ही शुरू होती है, ठीक है। AagahAshar के ड्रामा निगारी की दूसरी अहम खसूसियत यह है कि उन्होंने अपने ड्रामों में मुसज्जू व मुक़फ़्फ़ा सॉरी यहाँ पर मुसज्जा व मुक़फ़्फ़ा अबारत की जगह पर अवामी लब व लहजा और आम फ़हम ज़ुबान को इस्तेमाल करने की रिवायत का आगाज़ किया। उन्होंने ड्रामा निगारी के असलूब में एक अहम इनकलाब पैदा किया और इस तरह उर्दू नसर की इर्तिक़ाई तहरीक से ड्रामा ड्रामे की ज़ुबान को हम आहंग कर दिया, ठीक है। यहाँ पर दूसरी खसूसियत ये है AagahAshar की ड्रा AagahAshar की ड्रामा निगारी की दूसरी फीचर, दूसरी विशेषता ये है कि उन्होंने अवामी जो लोग आम तौर पर जो ज़ुबान में बात करते हैं उन्होंने सिंपल लैंग्वेज का यूज़ किया अपने ड्रामे में, ठीक है, आसान आसान शब्दों का यूज़ किया, ठीक है, ये उनकी दूसरी खसूसियत है, ठीक है। अब यहाँ से मैं पढ़ती हूँ, एक मिनट। हाँ, AagahAshar से पहली AagahAshar से पहले उर्दू ड्रामों में गज़लों और गीतों की कसरत थी। AagahAshar ने उस कसरत में तवाज़ुन और एतदाल कायम किया जिसकी वजह से उनकी ज़ुबान व असलूब में भी एक किस्म की ज़िद्दत एक किस्म की ज़िद्दत।
और नदरत पाई जाती है। जिन ड्रामा निगारों ने स्टेज ड्रामे की रिवायत को मकबूल आम बनाया और इस्तेहकाम बख्शा, उनमें AagahasrLutfurrahman सर फ़हरिस्त हैं। ठीक है, मौजू, असलूब और फ़न की सतह पर भी AagahasrLutfurrahman ने उर्दू ड्रामे को एक नई बुलंदी से रोशनास किया और अपने ड्रामों में उन्होंने अवामी शऊर की बेदारी, आज़ादी व इनक़लाब की तहरीक, उसरी ज़िंदगी व समाजी तकाज़ों को फ़आल और मुतहर्रिक बनाने में उन्होंने कलीदी रोल अदा किया। ठीक है, तो ये लंबा चौड़ा AagahasrLutfurrahman की आ, क्या है, उनकी ड्रामा निगारी के बारे में बात किया गया है। ठीक है, आप लोग भी इतना लंबा चौड़ा लिख सकते हैं, लेकिन इसको आप लोग काट छाट कर छोटा भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। ठीक है, अब देखिए तीसरा सवाल है, उर्दू में तनकीद के आगाज़ व इर्तिक़ाए पर रोशनी डालिए। अब यहाँ पर उर्दू में तनकीद की शुरुआत कैसे हुई, विकास कैसा हुआ, कैसे हुआ, ये आप लोगों को बताना है। तो यहाँ से जवाब स्टार्ट है कि आम तौर से खरे और खोटे की परख को तनकीद का नाम देते हैं, लेकिन उर्दू अदब की इस्तिलाह में तनकीद के मानी अदबी नगारिश की खूबी या ख़ामी का गैर जानबदाराना अंदाज़ में जायज़ा लेना है। इस बुनियाद पर नाक़द को जो अपनी राय होती है दरअसल उसे हम तनकीद कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़िए। वैसे मैं आप लोगों को तनकीद बताती, तनकीद का मतलब होता है खरे खोटे की पहचान, सही गलत की पहचान करना। अगर कोई मुसन्निफ़ कुछ किसी स्क्रिप्ट को लिखा है, उसमें क्या सही है क्या गलत है, इसको लिख कर बता देना। ठीक है, उसकी खूबी को बता देना, उसकी गलती को भी बताना। अब ये नहीं कि सिर्फ उसकी गलतियों के बताए कि जो मुसन्निफ़ लिखा है, जो राइटर लिखा है, इसमें ये ये गलती है, नहीं, गलती को बताइए ठीक है, लेकिन उसको खूबी को भी बताना है। ठीक है, तनकीद की हतमी तारीफ़ में दाशूरों के दरमियान ख़ासा तज़ाद भी पाया जाता है। कोई नाक़द कहता है कि अदब को परखना ही तनकीद है, कोई कहता है फ़नकार पर लऊन तान करना ही तनकीद है और तख्लीक़ कार को तख्लीक़ कार को बुरा भला कहना है कहना है नाक़द का बुनियादी मकसद है। ठीक है, कोई कहता है कि अदब को परखना, अदब किसे कहते हैं, उसमें अदब की बात कही गई है कि नहीं उस स्क्रिप्ट में, उसको हम लोग तनकीद कहते हैं। कोई कहता है कि जो बुरा भला है, बुरा भला कहना, जो मुसन्निफ़ लिखा है स्क्रिप्ट को, जिसने भी लिखा है उसको बुरा भला कहना ही क्या कहता है, क्या कहलाता है, तनकीद कहता है। तो अलग अलग नज़रिया पेश किया गया है लोगों की, मगर इस ज़मन में हकीकत यह है कि फ़न का मुताला ख्वाह नफ्सियाती, असलूबियात, लिसानियात और तरास तासराती जिस सतह का भी हो, उस मुताले और तजर्बे से अख़ज़ किए गए हैं। नताइज ही दरअसल तनकीद के ज़ुमरे में आते हैं। उर्दू में तख्लीक़ की रिवायत जितनी कदीम है, तनकीद की रिवायत भी उससे कम कदीम नहीं है। आम तौर से हाली का मुक़द्दमा शेर व शायरी को उर्दू तनकीदी की पहली किताब तस्लीम किया जाता है, लेकिन हकीकत उसके बरख़िलाफ़ है। इसलिए इसलिए कि अठारहवीं सदी में, अठारहवीं सदी ईस्वी में शुअराए व अदबाए के जो तज़किरे मिलते हैं, उनके उन तज़किरों में मज़कूरा शुअराए ने शुअराए की सवाना के साथ उनका उनके उनके कलाम पर भी तबसुरे मौजूद हैं। उन तबसुरों को ही हम तनकीद की पहली ईंट कह सकते हैं। ठीक है, एक मिनट, हाँ हाँ, उसकी बेहतरीन मिसाल मीर तकी मीर का तज़किरा निकातुल निकातुल शुअरा है। अलबत्ता यह अलग बात है कि उन तनकीद तबसरों को बाज़ाब्ता फ़न की हैसियत हासिल नहीं है। इस सिलसिले में अल्ताफ़ हुसैन हाली और उन अल्ताफ़ हुसैन हाली का इतना कारनामा ज़रूर है कि उन्होंने पहली बार मुकदमा शेर व शायरी जैसी किताब पेश करके उर्दू इर्तिक़ाए को एक फ़नी हैसियत अता कर दिया। इस उसी ज़माने में शिबली नुमानी की एक किताब मुवाज़ना अनीस व दबीर मंज़र आम पर आई, जो फ़नी तनकीद के मौजू पर एक मोतबर तसनीफ़ है। इस तरह हाली और शिबली ने उर्दू तनकीद के सफ़र में महमेज़ का काम किया, जिसके नतीजे में बिहार में कलीमुद्दीन अहमद, डॉक्टर अब्दुल मुग़नी और Lutfur Rahman जैसे मोतबर नाक़िदीन मंज़र आम आए, मंज़र आम पर आए। ठीक है, तो ये हो गया आंसर आप लोगों का। अब देखिए सवाल नंबर चार है कि इस्म की तारीफ़ कीजिए और उसके अक़साम बयान कीजिए। ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है, ठीक है, उर्दू ग्रामर का, ठीक है। और उर्दू ग्रामर में आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, आप लोग जाकर उर्दू ग्रामर देखेंगे तो उसमें बताई हूँ कि इस्म किसे कहते हैं, इस्म की कितनी किस्में होती हैं, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोग जाकर समझ सकते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर आंसर दिया है तो चलिए देखते हैं। इस्म की तारीफ़ यहाँ पर दिया है, किसी भी आदमी, जगह या चीज़ के नाम को हम इस्म कहते हैं। इस्म को इंग्लिश में बोलते हैं नाउन। क्या बोलते हैं? इस्म को इंग्लिश में बोलते हैं नाउन और हिंदी में बोलते हैं संज्ञा, ठीक है। आप लोग याद किए होंगे ना बचपन में, noun is the name of person, place, thing और एनिमल्स, ठीक है। तो किसी भी जगह, व्यक्ति, स्थान, जानवर के नाम को हम नाउन कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। बिल्कुल उसी तरह उर्दू में इस्म होता है, किसी भी चीज़ के नाम को हम इस्म कहते हैं, जैसे महमूद, मुजफ्फरपुर और किताब वगैरह। कोई भी चीज़ का नाम हो उसे हम क्या बोलेंगे? इस्म कहेंगे, ठीक है। मानी के एतबार से इस्म की दो किस्में हैं, ठीक है। मानी के लिहाज से इस्म की दो किस्में यहाँ पर बताया गया है, लेकिन मैं आप लोगों को टोटल बताई हूँ उर्दू ग्रामर में कि इस्म की कितनी किस्में होती है। तो आप लोग जाकर देखेंगे ना वहाँ पर, तो आप लोगों को सारी चीज़ें इस्म के बारे में मालूम चल जाएगी और ये आप लोगों को राइट मालूम चल जाएगा कि वाकई में इस्म की कितनी किस्में होती हैं, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ दो ही किस्में बताया है जो कि मानी के लिहाज से बताया है। क्या है दो किस्म, दूसरा दो प्रकार, पहला है इस्म मारफ़ा और दूसरा है इस्म नकरा, ठीक है। और यहाँ पर इस्म मारफ़ा और इस्म नकरा का भी तारीफ़ किया है। किसी भी ख़ास आदमी, जगह या चीज़ के नाम को इस्म मारफ़ा कहते हैं, ठीक है। इस्म मारफ़ा का यहाँ पर तारीफ़ किया है, जैसे दिल्ली, हिमालय और कुरान। उन मिसालों में दिल्ली एक ख़ास शहर का नाम है, हिमालय एक ख़ास पहाड़ का नाम है, जबकि कुरान एक ख़ास मजहबी किताब का नाम है, ठीक है। तो ये जितने भी है दिल्ली, हिमालय, कुरान, ये ख़ास चीज़ का नाम है, ख़ास जो कोई भी हो, जो भी नाम जो ख़ास चीज़, जगह या फिर आ, किसी भी ख़ास इंसान के नाम को बताए उसे बोलते हैं हम इस्म मारफ़ा, ठीक है, जिसको बोला जाता है शायद हिंदी में व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दूसरा है इस्म मारफ़ा की सात किस्में होती हैं। देखिए अलम, ज़मीर, इसमें इशारा, इसमें मौसूल, माहूद, मज़ाफ़ और मनादी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इस्म नकरा की तारीफ़ किया गया है। उस इस्म को कहते हैं जिससे आम आदमी
या चीज़ों का नाम मालूम हो और अपनी नौईयत के तमाम अक़साम पर सादिक आए, जैसे इंसान, शहर और नदी वगैरह। ठीक है, तो किसी भी आम आदमी के, किसी भी आम चीज़, किसी भी आम जगह के नाम को हम क्या बोलते हैं, इस्म नकरा कहते हैं। इसको आप और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं जब मैं इस मार्फा जिस वीडियो में समझाई हूँ, इसी चैनल की प्लेलिस्ट में उर्दू ग्रामर के नाम से, आप लोग वहाँ से जाकर इसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। ठीक है।
तो ये था आप लोगों का चैप्टर टेन का ऑल क्वेश्चन आंसर, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।